जी गूद मॉनिंग एब्रिवन I know तुसी सारे अपने कार बैठे हो ते देखो प्रॉब्लम्स लाइफ चे बहुत आ सकती है ते जदो भी कोई प्रॉब्लम आंदी है तो अटे को दो ही हलों दे है या तुसी उस प्रॉब्लम नो एक्सेप्ट करके करे बैठ जो या दूसरा उस प्रॉब्लम ना लड़ो ते अपने सारे में सुक्सेस्फुल होने है और सुक्सेस्फुल लोग हमेशा प्रॉब्लम्स ना लड़ दे हो ना दो डर दे नी है सो बिना टरे, बिना टाइम वेस्ट किते, अपा फड़ा फट आज दी क्लास शुरू कर देया, ते पहला जेडी चीज में आज ता नू करान लगया हूँ है, राइटिंग टास्क वन, अक्याडमिक, ते अज अपा पहला बार ग्राफ करांगे, थोड़ी बहुत में ग्राफ अपारी डिस्रिप्शन दावाँगा, प्लस, आ विल अलसो तेल यू दी फॉर्मेट हाँ तो इट, ते एनु अराम नल बहे के वीडियो तो ड़ेगोल है, इनु जद मरजी पॉस करो, जद मरजी प्ले गरो, एक वर सुनो, दूर सुनो, दस वर सुनो, जदो दक चीज समझ नहीं आंदी बाकी मेरा फोन नंबर तोड़ेगोल है, सिमर में हम दा फोन नंबर तोड़ेगोल है, कदे भी कॉल करो, कोई डॉट चैए, तुसी कदे भी पूछ ज़यों, एनी सोचना कि सर आनी रेती हो, उनन आधा फोन नहीं चाल रहा है, तुसी मेरा जिस्टेम मरजी कराना जो भी तोड़े क्वेश्टन जाओना दा अंसर दवागा ते पहला दा मैं सारे नू कहना कि एक विनेट बुक तुसी ये लेके हो अपने सारे अपने सामने बुक रखो ते इस वीडियो नू पॉस कारके इस बुक नू लेके हो जड़ी आपा इंस यू ची दित्ती है ते एदा पेज न अपर तुसी गढ़ना है ट्वेंटी है ते जेडी चीज अपा पहला हुन शुरू कर लग गया है जिवा मैं ता नू पहला दस्या है टास्क वन राइटिंग दा ते कुछ-कुछ चीज आपा फटा-फट रिभाइस कार लिए के पहला ज़ो भी देखो ट मैक्सिमम मिनिममम फिफ्टी बन फिफ्टी और मैक्सिमम टू हंड़ जदोगी ता उनू बार ग्राफ आंदे है ओदे हमेशे चैर पारेग्राफ बनाने ओटी फोर पैरग्राफ फिर्स्ट हमेशा आएगी इंट्रोडेक्शन सेकेंड ओवर्विव थर्ड मेन पैरग्राफ और फोर्थ हाईगी एंडिंग या ओवर्वर्व इस तरीके ना तुसी चार पैरग्राफ नो डिवाइड करना है इंट्रोडिक्शन ट्वेंटी तु थर्टी वर्ड्स 20 तु 30 वर्ड्स ही तुसी ओवर्वीव ची लिखने है मेन पैरग्राफ च्राउंड 100 वर्ड्स और 20 तु 30 वर्ड्स तरीके लिड़े लास्ट पैराच लिखने है सो मैं एक वरी फेर रिपीट कर देना चार पैरग्राफ बिनाने है इंट्रोड़क्शन 20 वर्ड्स, ओवर्विव 20 वर्ड्स, मेल पेरा 100 वर्ड्स, एन इंडिंग 20 वर्ड्स वी ता मतलब यह नहीं होंदा कि तुसी 15 वी लिखतो ता भी ठीक है 30 मैक्सिमम ता मतलब यह नहीं है कि तुसी 31 नहीं लिख सेदे पर तुसी approximately एदधा इन्हों follow करना है जदो तुसी writing task में लिखना शुरू करना है उस तो पहला बहुत ज़रूरी है कि तुसी उन्हों ते अनल देखो और उन्हों ते अनल बढ़ो ति अपने अपनी book सिक्वारी तुसी देखो उथे clearly लिख्या है उन्हाने कि जड़े diagram है it is about the average hours of unpaid work per week done by people in different categories कि उन्हें दो categories तिन categories इस चे दिती है और दो तरह दे लोग का नहीं गल कीती है जब मैं तुसी बोड़ते देख सेथे हैं सामने जड़े blue color चे ने यह हैं कि I'm married women blue चेड़े ने married women और red चेड़े ने married men मैं इते color distinguish इसली कारता कि तानो बोड़ते easy ली देखे बोड़ते नहीं भी देखो कि तौड़ी book से बने हुए है तुसी मेरी video नो सुन दे रो ते लाल नल book विच जो देख के तुसी graph नो better way च समझ सेथे ज़े तानो video सही लगदा है video देख लो अदवाइस तुसी अपने बोगच भी सामने देख सेगे ते इस graph चे दे तुसी त्यानना गेखो असी जदो introduction लिखनी है असी top line जड़ी तानो दित्ती होंदे introduction दी ओनो देख के ही तुसी introduction अपनी बनानी है ते जदो भी तुसी introductions बनांदे हो ना उदा मैं तरीका दानो अज simple and best way दजदा के तुसी कदे भी introduction ना पड़ो ज़े तुसी graph दे introduction पड़ोगे ता तो ड़ी जड़ी introduction है तो बिलकुल ओधी copy लगगेगी ते अधे तानो number नहीं मिलगे तुसी हमेशा की करना है हमेशा graph नो देखना है ते graph देखके मैंनो की की चीजां पता लग दी है के ने left side ते number of number of men और women लिखे है या ours लिखे है साइट ते की लिखे किने कंटिया दा work है नीचे उन्ने तिन categories देती है और अधे की लिखे है married women and married men ते एनू यू यूज करके तुसी introduction में राणी है कि दो categories दे साथे को केड़ी के लिखे है married women and married men तो इदे introduction की आएगी the graph reveals the amount of hours spent on unpaid work by married men and women simple सिर्फ दो lines लिखनी है तो उसे अपने graph नो simple introduction देनी है after your introduction is over video नो किते भी pause करके note कार सब्सक्राइब मैं जो लिखवाया है यह नहीं सोचना कि मैं तेज तेज पाज रहा है मैं तेज नहीं पाज रहा time नो utilize कार रहे है वीडियो नो दुबारा सुंड़ो यह उनो pause कारके चीज नो note कार सब्सक्राइब next overview मैं ता नो दस्या से के second पैरा की आएगा overview हुन overview चीग्जैमिनर की suggest कर दा है के तुसी इस graph बारे लिखना है उदी complete information देनी है पर कोई भी value नो use नहीं करना जदो भी graph आन दाना ए तोड़ी values नहीं है ए values है जिते numbers दिते होने है on this axis इनन वो पा की केले है values इते की values हैं है hours इनन वो पा केले है category without children, with one to two children, with three plus children ते जदो भी तुसी overview लिखना है overall लिखना है which will be the second pair उदेच तुसी इनना नो include नहीं करना बट तुसी categories नो use करके सारा graph explain करना है मैं ता नो एदा example देना एदा सारा graph कित्दा एक्स्प्लेइन हो सगा है 3-4 lines तुसी में में चीज्जां देखना है उन में चीज की है के married women तिन्नों category चे ज्यादा unpaid work कर रहे है और married men तिन्नों category चे women तों cut paid work कर रहे है तुसी तुसी overall की लिखोगे than men in all the three categories मैं इदिया सिर्फ दो लाइंज लिखे है और जिए तुसी त्यान ना लेको मैं दो लाइंज चीज सारा graph explain करते है मैं simple लिखे है कि जेडी married women से किया उनना ने married men तो ज्यादा की किता है unpaid work सारी categories में अब different graph है उनकी अलग से introduction बनेगी उनकी अलग से overview बनेगी तो जब हम उन graphs को करेंगे मैं daily कोशिश करागा कि तो आनो रोज एक graph पेज़ा ते अलग लग तरीके दे पेज़ा ताक एक वरी तानो within a week इनना दी overviews और में पैरा बनाना आज़े ठीक है clear है तो यह इसके overview बनेगी इसको आप पढ़के इसको राम से आप लिख सकते हो इसके इलावा साथा थर्ड पैरा मता लुकिए क्या से अपा किन्ने words लिखने है 100 words और उसको हम क्या बोलते है main पैरा तो main पैरा में आपने simply क्या करना कुछ भी नहीं करना values के साथ आपको सारा graph explain करने तो जैसे मेरे पास क्या क्या values हैं मेरे पास simple value है book में अगर मैं देखूं तो जो यहाँ पे children without children married women है वो किन्ना काम कार रही है 30 hours और जो without children men है वो कितरा कर रहे है less than 20 तो मैं बस comparison कर करके main पैरा जिस सारी information दे दूगा अगर आपको याद हो जब मैं starting में आपको explain कर रहा था कि हमारे पास एक फोर्थ पैरा भी है जिसको हम बोलते है closing ending तो ending बड़े तरीक्या दी हो से दी है कहीं ग्राफ सब्दा नहीं है उन्हाच categories बहुत ज़्यादा हों दी है तो हम simply क्या करते है कि 5 categories है मालगों तो 4 categories आपने main पैरा में बता दी और एक category आप कहां बता दोगे ending में लेकिन if you see this यहाँ पे आपके पास ज्यादा categories नहीं है नहीं आपके पास ज्यादा content लिखने हो है क्योंकि यहाँ सिर्फ 3 categories है और values भी बहुत काम है तो आप क्या करो कि 3rd पैरा में आप अपने book में भी देख सकते हो book में सारी explanation दी है तो आप 3rd पैरा पढ़के सारी explanation देख लो उसने कैसे दी है और last में आप क्या कर सकते हो ending में म आप एक trend बता दो तो यहाँ पे trend क्या पता लग रहा है कि सबसे ज्यादा unpaid work कौन कर रहा है married women with 3 children यहाँ तो यह लिख सकते हो यहाँ यह भी लिख सकते हो कि जो married men का unpaid work था all 3 categories में वो below 20 hours है ठीक है समझागी मेरी कर जद तुसी ending करनी है तुसी की लिखोगे that working hours of married men in all the categories is less than 20 तो यह मेरी closing आदेगी की working hours of married men in all the categories is less than 20 तो जदो भी examiner ने तोड़ा graph check करने उससे simple देखना कि कितनी clarity है कि मैंने कितनी easy language में आपको सारा graph explain किया है वहाँ पे values तो आपने लिखनी ही लिखनी है बट values का कम यूज करना है और English language का ज्यादा तो जब आप इसको भी explain करोगे main paira में तो आपकी language कैसे चलेगी आप book में पढ़ सकते हो टास्क को अच्छी तरह read करो फिर time निकाल के 20 to 25 minutes में आपको इस task को complete करना है इस वीडियो नो देखना सिर्व ही मतलब नहीं है कि मैं वीडियो देख ली वीडियो देखके में इनो ग्राफ समझ आ गया और मैंने बुक में से पढ़ लिया that's it no जब तक आप इसको लिखोगे नी जब तक आप इसको मेरे से check नहीं करवाओगे इसका मतलब समझो आपने कुछ नहीं क करिए तर मैं रोज वीडियो पे इधर होंगा वीडियो देखनी है जड़ा टास्क आप वीडियो चे डिसकस किता है और तुसी करना है और करके तुसी मिनों इमेज क्लिक करके वट्चैप भी कर से देओ या उसको एक हफता कंपाइल करते रहो क्योंकि ज्यादा से ज्याद करके ग्रुप में भी सेंड कर सकते हो तो आपको चेक करके मैं उसी टाइम या थोड़ी देर बाद आपको उस चीज के रिव्यूस दे दूना तो जब भी ये टास्क करना है आपने पढ़ना है और इसको लिखोगे तो मेक शूर कि आपको 20 to 25 मिरेट से ज्यादा ना लगे तो गपती है तो आपको 20 गरेट से ज्यादा लगे रहे है तो that means you are doing it the wrong way एंग्जंग में आपका टाईम एक कभी थिनिश ने होगा यह टास्क में इन फिनिश करता हूं इस वीडियो के लिए I hope that you do practice at home, good bye